है लो फ्रेंड्स मैं पुश्पेंद धाकड स्वागत करता हूं आपका धाकड एक्एडमी में इस वीडियो में पढ़ने वाले पास्ट परफेक्ट टेंस के बारे में पास्ट परफेक्ट टेंस क्या होता है सबस्पेलात हम इसकी पहचान पर पहचान होती इसकी अगर किसी बाक्तन के लाश्ट में क्या होता हो चुका था चुकी ते जो भी आता है चुका था चुकी तो उपक्र questo का औरailed भाज़ा ओंप पर इंद्ग you चाहा फास्ट चाहा क्यूचर हो हमेशा वर्व की थर्ड फ़र्म आती है लिख लो कहीं भी चलो तो बिना किसी देरी के शुरुगार्थ करते हैं सिंपन सेंटेंस वियुक्ष सब्सक्राइब प्लस हेल्पिंग वर्प्लस बर्व का थर्ड पॉंप्लस ऑब्जेक्ट वो जच चुका था, he had gone, he subject है, इसका लिए helping my head, बरब का third point, go went gone, he had gone, he had gone, बो खाना खा चुका था, बो खाना खा चुका था, he had taken, took or taken, he had taken food, he had taken food, मैं गाना गा चुका था, I had sung a song, I had sung a song, got it, तो guys, यह आपके simple sentence होता है, अब हम आते हैं, negative sentence, आप जानते ही हैं कि helping बरब का third point, plus object, अगर आपको साथ हैं बोलना है, train, नहीं जा चुकी थी, train hadn't gone, मैं गाना नहीं गा चुका था, I hadn't sung a song, I hadn't sung a song, बारिश नहीं हो चुकी थी, बारिश नहीं हो चुकी थी, it hadn't rained, it hadn't rained, तो guys, जीएक साथा आपका negative sentence, finish होता है, अब हम आते हैं, interrogative sentence, interrogative means, पहले आपका helping बरब, पर आपका subject, पर आपका बरब का third point, plus object, जी हैं, क्या वो जा चुका था, क्या वो जा चुका था, had he gone, had he gone, क्या तुम रो चुके थे, बाओ, नया sentence, क्या तुम रो चुके थे, इसको कैसे बुलेंगे, had you cried, had you cried, क्या मैं गाना गाचुका था, had I sung a song, had I sung a song, तो guys, जीएक साथा आपका interrogative sentence, finish होता है, अब हम आते हैं, interrogative plus negative पर, interrogative plus negative क्या होगा, helping birth plus subject plus not plus वर्व का थर्डबों plus object, या फिर hadn't plus subject plus वर्व का थर्डबों plus object, क्या वो नहीं जा चुका था, क्या वो नहीं जा चुका था, तो क्या होगा इसका, hadn't he gone, या had he not gone, had he not gone, क्या बारिश नहीं हो चुकी थी, क्या बारिश नहीं हो चुकी थी, तो hadn't it rend, hadn't it rend, या फिर had it not rend, तो इसी के साथ आपका interrogative plus negative खतम होता, और इसी के साथ आपका पूरा past perfect tense भी finish होता है, तो hope you guys आपको इस समझ में आ गए होगा, practice करें, जो भी feedback है, feedback section में जरूर लेकें, अपने parents, सब लोग साथ share जरू करें इस बात को, अपने sentence को बार बार बोलें, ज्यादा से ज्यादा revise करें, practice करें, strong bonding के लिए tense आ गया, तो सब को चा आ गया, thanks for watching,